सूपर बात प्यारे बच्चों आजम करेंगे लेसन ट्वेल्फ आओ की मातरा पेज नमबर सिक्स्टी टू आफ यार हिंदी बुक तो ये क्या है आओ की मातरा पिछली वीडियो में हमने की थी आजम करेंगे आओ की मातरा रीडिंग करते हैं औरत यहां पे अपने पीछे से स्टिकर पीस्ट करने औरत का पोधा खिलोना तोलिया चोकीदार आगे आगे नोसो दोर दोर बोना मोना मोका मोका कोवा कोवा नोका नोका चोकी, घोरी, लोकी, कोडी, मोसम, नोकर, मोसमि, पकडी, कचडी, चोकरी, चोधरी, चोधरी अगे फिर पढ़ो मौसी मौसी ने फल फल चौकी चौकी पर पर रखा मौसी ने फल चौकी पर रखा मौनी मौनी ने उसे ठीक ठीक से पर रखा मौनी ने उसे ठीक से पर खा मौस मी काट कर जूस निकाला नौकर नौकर ने फिर नमक मिलाया तौलिये से साफ किये सब सब हाथ पकोड़ी भी थी सब के पास जोड़कर शबत बनाओ जहां पे इनको जोड़कर शबत बनाना है पकोड़ी चोकड़ी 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 कचच़डी कचाड़ी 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 next page lesson है reading करेंगे हम पकड़ी कचाड़ी पीज नमबर 63 सौरब गौरब थे दोग भाई सौरब सौरब गौरब गौरब थे दोग भाई पकड़ी कचाड़ी पर हुई हुई लड़ाई सौरब सौरब कहता कहता मेरी मेरी पकड़ी गौरब गौरब कहता कहता मेरी कचाड़ी कचोड़ी सौरब गौरब थे दो भाई पकोड़ी कचोड़ी पर कुई लड़ाई सौरब कहता मेरी पकोड़ी गौरब कहता मेरी कचोड़ी तहां पर सौरब और गौरब जेरे खुजे दो भाई थे उनकी पकोड़ी और कचोड़ी पर लड़ाई होई तो सौरब कहता कि मेरी पकोडी है और गजुरब कहता है मेरी क्चॉणी जगड़ा सुनकर मौसी आई जगड़ा सुनकर मौसी आई लगाई दोनों को फिर चप्त लगाई छूकी चौकी पर बिठाया उनको चौकी पर बिठाया, उनको मौसी ने समझाया, उनको फिर उनको चौकी पर बिठाया और उनको मौसी ने समझाया सबकी थी दो दो कुचोडी, सबकी थी दो दो कुचोडी, मौसी ने बताया कि सबकी दो दो कुचोडी थी और दो दो कुचोडी थी अपनी खाकर दोड लगाओ चौकी दार से चाबी लाओ अब मत लड़ना धूनो भाई नहीं तो होगी बहुत पिटाई फिर उनको समझाया कि अब तुम जगडा मत करना और नहीं तो तुम्हारी बहुत पिटाई होईगी अगे अभ्यास प्रश्णों के उतर दो तीन शब्दों में लिखो दोनों भाईयों की क्या नाम थे तो हमनी फस्त लाइन में पड़ा था सौरव गौरव थे दो भाई तो क्या नाम थे दोनों के सौरव और गौरव सौरव क्या कह रहा था सौरव क्या कह रहा था मेरी पकॉडी मेरी पकॉडी गौरब क्या कह रहा था मेरी कचाड़ी गौरब ने कहा मेरी कचाड़ी नेक्स पेच बेज नमबर 64 गौरब की मौसे गौरब की मौसी आई मौसी के साथ उनका बेटा सौरब भी आया गौरब की मौसी आई जे देखो गौरब की मौसी है उसके साथ उसका बेटा सौरब भी आया नौकर नौकर ने मौसी के लिए गरम पकोड़ी और कचोड़ी बनाई नोकर ने मौसी के लिए गरम पकोड़ी और कचोड़ी बनाई नोकर ने मौसी के लिए क्या बनाई पकोड़ी और कचोड़ी इसके बाद नोकर सोदा लेने चला गया इसके बाद नौकर सौधा लेने चला गया मौसी ने गोरव को खिलोना दिया गोरव को क्या दे रही है खिलोना गोरव विचोने पर बैठ कर खिलोने से खेलने लगा सौरव भी पास पड़ी चोकी पर बैठ की खेलने लगा तो सौरव भी उसके पास चोकी पर बैठ की खिलोना मौसी ने माली से पोधे लगाने को कहा मौसी को क्या शोक है पोधे लगाने का मौसी भी माली के साथ पोधे लगाने लगी फिर जे देखो मौसी भी जहां पर पौदे लगा रही है अब नेक्स पेज हमें वियास करेंगे इसका चितर का नाम लिखकर भाक्या पूरे करो यह चितर दिया हुए आपने इसका नाम लिखना है चितर का और इस भाक्या को पूरा करना है जे कौन है? कौवा कौवा पेड़ पर बैठा है आगे नौका नदी में तैर रही है तुझी किसका चितर है नौका? नदी में तैर रही है घोरी पौधा लगा रही है पौधा सौरव के हाथ में खिलोना है जी क्या है कार का खिलोना? खि-लो-ना खिलोना नेक्स्ट प्रश्णों के उतर लिखो गौरव के घर कौन आया? गौन आया था गौरव के घर? गौरव के घर उसकी मौसी आई नौकर क्या लेने चला गया? नौकर सौदा लेने चला गया मौसी को क्या लगाने का शौक है? मौसी को पौदे लगाने का शौक है तो जहाँ पर क्या आएगा? पौदे शबत सीडी पूरी करो समी तो क्या आएगा? मौसमी जहाँ पर हम क्या लिखेंगे? मौसमी फिर एक शबत बनेगा मौसमी मौसी मौसी ऐसे ही पकौडा मकौडा मकौडा ऐसे ही अपने जी पेज 65 कम्प्लीट करने है और पीछे वाले पेज की भी रीडिंग करनी है जो नेक्स पेज हैं पेज नमबर 66 and 67 पिटा जी आपको कलास नोट्स में डाल दिये जाएंगे आपने बहां से देख के जी काम कम्प्लीट करना है ओके वाय थैंक यू कि आपकर बज़ीं हूए कि अ चाहिएल वह सब्सक्रीज अ